लिखते हैं, त्राटक करते हुए जब आंखें थक जाती हैं तो आंख की पुतली मोमबत्ती की लौ की तरह ही हिलने लग जाती है। ऐसे आंख की ऊर्जा भ्रिकुटी में जाति मालूम भी होती। ये तो बड़ी खतरनाक बात है। जिन्होंने लिखा है उन्हें पता ही है किनने लिखा है। तो बस यही कहूंगी, इतनी अश्रद्धा के साथ आपको तो त्राटक करनी ही नहीं चाहिए। आ, गुरु गोरखनाथ की आत्मा तड़प रही होगी इस समय। त्राटक जैसी विधि के लिए इस तरह भी कोई सोच सकता है, ये उनकी बुद्धि की अल्पज्ञता है, विवेकहीनता है। बहुत बच्चा बुद्धि है जो बात ही नहीं समझ पाए। त्राटक की महिमा क्या है वो यही नहीं समझ पाए। तो जब समझ ही नहीं पाए तो मैं यही कह सकती हूँ कि उनको त्राटक नहीं करनी चाहिए। हमारे लिए आप ऐसे बात को समझिए, आप के एक साड़ी की दुकान में गए, प्रश्न एक महिला का है तो उसको उदाहरण वैसा देती हूँ समझाने के लिए, क्योंकि हम नहीं समझाएंगे तो आप समझेंगे कैसे। तो समझो, आप दुकान में गए साड़ी की और वहाँ सैकड़ों साड़ियाँ थी, और फिर आपको एक साड़ी पसंद आ गई, तो आपकी आंख वहाँ टिक जाएगी कि नहीं? और आप कहोगे दुकानदार को वो दो, वो साइड वाली को हाथ लगा, बोले नहीं नहीं नहीं, ऊपर वाली को हाथ लगा दे, नहीं नहीं ये भी नहीं, नीचे नीचे, वो बिल्कुल नीचे, नहीं नहीं ऊपर ऊपर। और वहां ना समझे मैं आऊं वहां, तो कहेगा बहन जी रुको बताओ, वो नीली वाली, नीली नीली वाली, नहीं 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 नीचे वाली। आंख टिक गई ना वहां, तो आपने ढूंढ लिया और निकाल लिया, और खोल के जब देखा तो शीशे में अपने शरीर में लगा के देखा, फिर चार लोगों से पूछा अच्छी लग रही हूँ? ले हाँ बहुत अच्छी, चलो दे दो पैक। जो चीज हमें पसंद होती है उस पर हमारी आंख टिक जाती है।
अब भले मैं तुम्हें बोलूं मोमबत्ती की लौ पर त्राटक करो, लेकिन अगर मैं अपनी बात करूं तो हमें किसी ने नहीं कहा था कि मोमबत्ती की लौ पे या फूल पे या ओम पे त्राटक करो, क्योंकि हम तो अपने महात्मा के चेहरे पर ही त्राटक हो जाते, बिना कहे बिना सिखाए। ऐसी बातें तो बिल्कुल बचकानी सी बातें लगी, पर मुझे लोगों के सिखाने के लिए ये सब सिखाना पड़ा। हम ऐसे सब कुछ नहीं किए, क्योंकि जहां दिल को जो पसंद आ जाए तो आंख वहीं टिक जाती, टिकानी नहीं पड़ती, टिक जाती। So whenever the real love will happen in your heart for the master, your eyes will stick on master. It will stick. वो तो नजर नहीं हट सकती। वहां गुरु ये नहीं कहेगा त्राटक करो, क्योंकि शिष्य की पहले ही त्राटक हो रही होती। पर जिसके मन में बेटा बेटी, पोता पोती, घर संपत्ति, ये सब पड़ा हुआ हो, तो उनकी आंखें तो धुंधली है ना, तो वो त्राटक कैसे करें? If your eyes are clouded, you cannot see clearly. You have to clear your eyes to see clearly. Similarly, when your mind is clouded with attachments and aspersions and desires, you are unable to see clearly and hear clearly. ना सुनाई ठीक देगा, ना दिखाई ठीक देगा। और जब सुनाई ठीक नहीं देगा तो मैं सत्संग में दो घंटे क्या बोली तुम्हें समझ नहीं आने वाला। और जब मन साफ नहीं है तो दिखाई भी ठीक नहीं देगा। वो ये देखेगा, अच्छा स्टेज के जो फूल रखे थे ना चार दिन से वही बदले ही नहीं उन्होंने। ये मतलब नजर कहाँ कहाँ जाएगी।
तो तुम यहाँ फूलों के साथ शिविर करने आए हो कि मेरे साथ? तो नजर फूलों पे क्यों जाए? और नजर कहाँ जाएगी? खाना बड़ा अजीब सा था, तुम यहाँ खाने के साथ शिविर करने आए थे। देख, कोई गुजराती है, कोई पंजाबी है, कोई कहाँ से है, सबके टेस्ट अलग अलग है। And everybody love the their choices which you know we have trained our tongue and palate. अच्छा, हम तो एकदम मस्त हैं, गुजरातियों में चले जाएं तो ढोकला फाफड़ा खा के खुश हैं हम, थेपले खा के खुश हैं हम, I don't need anything else. पंजाबियों में चले जाएं तो पंजाबियों का आराम से, जैनियों में चली जाऊं जैनियों का खा लेते, और अंग्रेज नुमा अमेरिकन के घर चले जाएं तो बड़े मज़े से उनका होम कुक्ड सैलड्स और पिज़्ज़ा सब मज़े से खा लेते हैं। चाइनीज़ के चले जाएं वो चाइनीज़ खिला दे, थाई खिला दे, कुछ खिला दे, सब चलता है। As long as they haven't cooked something which moves or flies or swims or crawls, as long as it is vegetarian. उड़ने वाले नहीं खाएंगे हम, चलने वाले नहीं खाएंगे हम, तैरने वाले नहीं खाएंगे हम, साग सब्जी खा लेंगे। I have a very loving family in Long Island, Jaini family, but they love me so much. Whatever they cook, I relish that. हम तो सब खा लेते, कुछ ना मिले पानी पी लेंगे, हम तो पानी से भी भूख मिटाना जानते, कोई दिक्कत नहीं। और जब महात्माओं के, गुरु जी के सुनने को जाती, दर्शन को जाती, तब ना भूख ना प्यास, कुछ नहीं लगती। मिल जाए खा लिया, ना मिले चाहिए ही नहीं। क्यों? दृष्टि कहाँ? एक गुरु पर नजर है बस, और किसी पर नजर है नहीं। वहां क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कोई मतलब नहीं उससे। तो अपने मन को साफ करना जरूरी है, so that you can see clearly, hear clearly. मन शुद्ध होगा, साफ होगा तो देखोगे भी ठीक, सुनोगे भी ठीक, और अगर देखना सुनना ठीक हो जाए तो फिर आत्मज्ञान होने में, ब्रह्म ज्ञान होने में देर नहीं लगती। अच्छा है, ये मन यहाँ वहाँ भागता है, मन यहाँ वहाँ भागता है। अब मैं आपको सौ मेथड्स करा दूँ, आप सौ के सौ फेल कर दोगे।
Which method will work for you? Any method will work only then when your mind is not being pulled by your attachments. कोई खींचे नहीं तुम्हारे मन को, खींचते ही रहते हैं ना मन, खींचते ही रहे। मन ऐसा है ना, पापी भागता ही रहते हैं, यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ। और फिर हमसे पूछते हो गुरुजी मन नहीं टिकता। अब गुरु बेचारे क्या करें? So a simple formula is this, learn to let go of things. जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होगा अच्छा होगा। अब आ गए यहाँ पर तो पीछे का ख्याल छोड़ दो, जो होगा अच्छा होगा, जो हो रहा है अच्छा है। आपकी प्रारब्ध में जो है वह आपसे कोई छीन नहीं सकता, राइट? जो आपके प्रारब्ध में नहीं है, अब सामने आके कोई तुम्हारी छाती में बंदूक रख दे और कहे दो मुझे अपने पैसे और ज्वेलरी, नहीं दोगे क्या? अब घर में आपने सबने सिक्योरिटी लॉक्स लगाए हुए। Good thing. I am not saying be irresponsible and careless, but if a thief is smarter and understands the electronics and he uses some technology to barge into your house while you were sleeping, what can you do? तो फिर काहे की चिंता करना? घर नहीं भागेगा तुम्हारा, वो वहीं मिलेगा, सामान चला जाएगा, बस यही तो होगा। अच्छा सामान चला जाए, मान लो एक वर्स्ट ले लो कि पीछे से देखो आप कहोगे बड़ी मुश्किल तो मन टिक रहा था, ये कैसी बात है सुना रहे। <laughs> सोचो पीछे हो ही जाए चोरी, सारा सामान कोई ले जाए, क्या दिक्कत है? इंश्योरेंस है ना, नया ले लेना। दुकान में आग लग जाए, ऑफिस में आग लग जाए, क्या चिंता है? इंश्योरेंस कंपनी किस दिन काम आएगी? हाँ, इंश्योरेंस नहीं कराई तो फिर तो दिक्कत है भाई, वो तो करानी चाहिए। देखो हमने इंश्योरेंस कंपनियों को भी प्रमोट कर दिया, <laughs> इंश्योरेंस करानी चाहिए। जो आपके हिस्से का है वो कोई छीन नहीं सकता, कोई नहीं ले सकता।
तो निश्चिंत रहो। जाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए, बस। और सीताराम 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 कहिए, जाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए, निश्चिंत रहे। देखिए, जब आप ओम को न देख सके तो इसका मतलब अभी मन चंचल है, इसलिए नहीं दिख रहा। हम्म? और न दिखे तो उसमें भी घबराने की बात नहीं है, उस, उसी का उपाय तो त्राटक है। और त्राटक में आप अपनी शक्ति अनुसार नेत्रों को खोल के रखिए। If you find it difficult to keep your eyes wide open, yes, you can blink, no issue. But slowly garner more strength. And then in time, you will be able to keep your eyes open for longer time. कुछ दिक्कत नहीं है, जितनी शक्ति है उतना ही करिए, रख सकते हैं। तो अब वो त्राटक फूल पे कर लो, मोमबत्ती की लौ पे कर लो। अच्छा, अंधेरा हो और सिर्फ मोमबत्ती की लौ पे जब आप आंख टिकाते हैं ना, और उसके साथ ब्रीदिंग इसी तरह हो, deep, it will calm your mind. और बाहर आंख खोल के देख रहे थे जिसको, when you keep your eye gaze fixed on that candle flame, after some time, if your mind will get calm, then close your eyes and visualize that very candle flame here in the forehead. अब अगर बाहर ठीक से देखा है ना, तो वो यहाँ आंख बंद करके भी ठीक से दिख जाएगा। अच्छा, नहीं दिख रहा है तो घबराने की कोई बात नहीं, you need more practice. You can't become Milkha Singh in one day, right? So we need to train our mind gently, gradually, softly, but with sternness. ढीला नहीं पड़ना होता, प्रैक्टिस रोज होनी चाहिए। करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान। बोले जड़ मूर्ख भी अकलमंद हो जाएंगे, रोज अभ्यास करो, राइट? तो अब प्रश्न आया था ना कि हम ध्यान कहाँ टिकाएं, तो यहां टिकाओ श्वास में और माथे के बीचों बीच।
In time. देखो ना, जो मन के झमेले तुमने डाल के रखे थोड़े तो कम करने पड़ेंगे ना। तुमको जी मेरे से तो कम नहीं होते, तो खाओ धक्के मेले के। मेले जाओगे तो झमेला होगा। झमेला समझते हो? Problems. Mela means fair. If you go to a fair, can you say nobody should push you? Somebody will. You say nobody should step on my feet. Somebody will. You can't say nobody should spill their drinks on me. Not only drinks, somebody will vomit on you. You know why? They eat food and then they go on the roller coaster and then they vomit. So somebody can bless you with their vomit. So if you go to a fair, be ready for all the stuff. Good one and the bad ones, right? तो संसार में व्यवहार ज्यादा मन दुनिया में घुसा के रखोगे ना, तो आंख बंद करते ही ना मन वही दुनिया आपको दिखाता है, देख बेटे यही तुझे अच्छी लगती ना, देख। आप कहते हो लो ये मुझे ख्याल क्यों आ रहा है? भाई तुमने ही तो ख्याल डाला है। Whatever you feed the data in your phone, that is the data which you will have to watch every time you open up your phone. वो उस दिन कहीं हम लोग थे आश्रम में, ऋषिकेश में, तो वहाँ वो ऋषि कुमार छोटे छोटे बच्चे थे जो गुरुकुल में पढ़ते हैं, ट्रेडिशनल स्टडीज करते हैं, तो पीले पीले धोती कुर्ते और है ना तिलक लगे हुए छोटे छोटे बच्चे। और एक का फोन बजा और फोन में जो वो रिंगटोन था वो था फिल्मी गाने का। अब वो हड़बड़ाहट में ना, वो जल्दीबाजी में कि मैं बंद कर दूं, तो जब आप जल्दबाजी करते ना तब काम गड़बड़ हो जाता। अभी ये पंद्रह दिन पहले मैं एक मोनेस्ट्री में थी, तो वहाँ जब खाने का समय हुआ तो मैंने रिनपोचे से कहा that I wish to wash my hands. So he asked one of his uh, senior monk to take me to the washroom. And now people were coming out, and in that very direction I had to go in. You know, and all these little small uh, monks, students, they all dress up. I, today I am wearing that very same color. So all wearing this color, and they were all rushing out to go into the tent where the food was for the students. And here I am coming. And this one small monk should be 12 or 11. He was whistling out loud. He had no idea that he'll be bumping into me. तो सीटी मार रहा जोर जोर से, मत देख तो जरा इसको।
अब वो इधर उधर नजर गई तो किसी ने उसके सिर में ऐसे पीछे से थप्पड़ मारा, गुरु गुरु गुरु। तो अब वो तो देखा ना तो फूक ही रह गई, फिर वो आवाज बंद हो गई उसकी जो विस्लिंग कर रहा था। It was funny. अब मन उसका कहाँ लगता होगा ना, सोचो। उसका गाने में है, उसका सीटी मारने में है। आपका मन भी जहाँ आपने लगाया ना वहीं है। तो आप शिकायत नहीं कर सकते हैं कि जब हम आंख बंद करके बैठते हैं ना तो मन यहाँ वहाँ जाता है। जाता क्या, भेजते हो। तुम कहते हो मन नहीं लगता, तो मैं कहूँगी तुम भगाना बंद कर दो, खुद ही भगाते हो, फिर हम ही को पूछते हो। तो ये शिकायत नहीं आप कर सकते। तो मन को खाली करिए और फिर अभ्यास रोज करिए। Empty your mind and then do your practice every day. Soon the mind will become calmer, quieter, tranquil. But it's hard work. Hard work इसलिए दुनिया ना छोड़ने का ही जी नहीं करता। वो वहीं दिल सेट, दिल लग गया वहां पर। और ये बाबा जी लोग बोलते भगवान में दिल लगाओ, तो दिल बेचारा एक इधर दें कि उधर दें, तो अभी किधर है? इधर है, इसलिए उधर नहीं जाता। यही मुसीबत है। जिस दिन इधर से निकल गया ना तो जाएगा कहाँ, उधर ही जाएगा। और संसार में फंसाया है इसलिए फंसे हो। जिस दिन मन संसार से निकल जाएगा तब ईश्वर में लगाना नहीं पड़ेगा, ईश्वर में लगा लगाया है, आधा ही काम करना तुमने, बाकी तो हो रखा है। भगवान ढूंढना थोड़ी, वो तो पहले ही तुम में बैठा हुआ है। तो करना क्या है, जो उसकी तरफ पीठ करके बैठे हो ना, जरा मुंह मोड़ लो उसकी तरफ। अभी ऐसे करके बैठे हो, जैसे तुम इधर मेरी तरफ मुंह करो, हम तुम्हारी तरफ मुंह करें, तो दो दो चार आंखें हो जाएं, और मैं आऊं और मैं उधर मुंह करके बैठ जाऊं। सोचो, कल मैं या सीट उल्टी करवा दूंगी, बोलूंगी, गाऊंगी, पर मुंह उधर होगा, कैसा लगेगा आपको? या मैं आप, अच्छा हम क्यों घूमे, तुम घूमो।
है? हम कहें कल सब उधर मुंह करके बैठेंगे, तो आप कहोगे हम आपको पीठ दिखाएं। अब तुम दुनिया को तो पीठ दिखा नहीं रहे हो, तो हम ही को तो दिखाते हो मन वाली पीठ, तो शरीर वाली भी दिखा दो। यहां आते बाद में वापसी का टिकट पहले लेके आते साथ में। कभी तो ऐसे आओ कि वापसी का टिकट ही नहीं है, फिर हम मानेंगे गुरुजी से प्रेम हो गया। अभी तो वही है, है ना? बड़ी मुश्किल है। दिल वहां है, शरीर यहां है, और हम कह रहे मन भगवान के साथ लगाओ, तो तुम कहते क्या मुसीबत है। तुमने कहां से ट्रेनिंग ली कि बच्चों में मन लगाना है? बोलो, किसी स्कूल कॉलेज में ट्रेनिंग हुई आपकी? ना। किसने कहा पैसे के पीछे पागल होना है? किसी ने भी नहीं। ये सब आप में जन्म जाता है नेचुरली। एक आदमी का मुंह टेढ़ा था, हंसे तो वेरी क्रुकेड टीथ। तो देखने वाले ने कहा कोई मेहनत करके ऐसा मुंह बनाया है कि भगवान ने ही ऐसा बना दिया। What happened? एक को मैं जब देखो ना तो शक्ल ऐसे उतरी हुई, मैं क्या मतलब कुछ हुआ है? बोले नहीं। फिर मैं शक्ल रोनी क्यों है? के लिए शक्ल ही ऐसी। हम हर बार देखती हूँ तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है, भाई ये शक्ल ऐसी क्यों है? वाई? आज ही सुबह था ना ये प्रार्थना जो क्या साथ लाए क्या ले चलोगे, तो शक्ल रोनी क्यों बनाओ? अच्छा, अगर तुम्हारे माता पिता की गलती है ये तुम्हारा चेहरा, तो उसमें भी तुम्हारा दोष नहीं, तुम सुधार तो कर सको, ना भी मुस्कान आए तो भी मुस्कुराया करो, ताकि कोई ये ना कहे कि शक्ल कैसी है। नहीं, जरूरी तो नहीं है ना लुटी हुई बारात वाली शक्ल बना के सारा समय रहा करो तुम, कि लोग पूछते ही रहे कौन मर गया, कि क्या बात है, कोई मर गया है, तो तुम्हें कितना खराब लगे ना। पर सच्ची बात बोल रही हूँ, आज ही शक्ल दिख रही कईयों की हंसी वाली, नहीं तो रोज यही शक्ल होती थी। वो मैं भी सड़ गई देख देख के, पूछ नहीं पाई कौन मर गया, तो कोई तो मरा नहीं, फिर शक्ल ऐसी क्यों है? फैक्ट्री मिस्टेक है।
पिताजी बैड मूड में थे जब आपकी प्रोडक्शन करी उन्होंने, क्यों ऐसी शक्ल है? देखिए, हमारे ऋषि साधना करते थे पाँच पाँच छः छः साल, फिर बच्चा पैदा करते थे। तो ऋषि का जो बच्चा पैदा होता था ना, वो भी ऋषि होता था। तो या तो पिताजी ही ऐसे हैं आपके, या आपकी माँ ऐसी, दोनों में कुछ तो गड़बड़ है, या प्रकृति का मिस्टेक हो गया, कॉम्बिनेशन गलत हो जाए, बनाने लगे कुछ और। पंजाबी की कहावत है, वाह वाह ओए किस्मत दे अब बलिया, रिद्धी सी खीर ते बन गया दलिया। बनाई तो खीर थी पर बन दलिया गया, क्या किस्मत बलि लेके आए हो। लेकिन मैं ये कहती हूँ, जीवन क्या है, पैसा कम ज़्यादा है, घर में कोई कष्ट तकलीफ है, वो सब बातें अपनी जगह पर, पर आपका सबसे निजी पर्सनल प्रॉपर्टी आपकी, ये आपका मन है, इसको खुश रखा करो। तो दुनिया जाए भाड़ में, आग लग जाए, डूब मरे सब, तुम्हारी खुशी नहीं कम होनी चाहिए। लोग पागल ही तो कहेंगे ना, क्या दिक्कत है, कह लेने दो, तुम तो खुश रहोगे। हम्म? प्रसन्नता प्रभु का वरदान है, और प्रसन्नता का वरदान हम सब मनुष्यों को मिला हुआ है। हम बस उसे एनकैश नहीं करते। We already have it but we don't use it. इसलिए दुखी दुखी, परेशान परेशान मत रहो। तो मन ए रस छाड़ा ओ रस पावा, ए रस नहीं छाड़ा ओ रस नहीं आवा। ये संसार का विषय रस हटाओ, राम रस वहीं प्रकट। अभी के लिए इतना ही। वाणी को विश्राम, कल फिर से आपसे मुलाकात होगी।